तो वेल्कम तू आर यूटूब चैनल विचिस शायद हाश्मी ऑफिशल तो गाइस कि आज इट का स्थट देया है और यार यह लॉक्डाउं के चक्कर में कहीं जाना हो रहा नहीं है और मैं बाल का कंडिशन देखे गाइस यह इसी तरीका से खराब हो के रखा बड़ा बाला भी हो रहा है इसके कारण मेरे को बहुत ही जाधा दिक्कत हो रहा है इसको मेंटेन करने में एक बार खली लॉक्डाउन खोल जाए फिर उसके बाद में जाऊंगा और जाके बाल कटवा लूँगा अपना तो यार अपना दिन इसी तरीका से निकल जाता है इधा हुदर करके और कुछ होता है यूटूब के लिए कुछ वीडियो बना लेता हूं छोटा शॉट शॉट वीडियो होता है वह बना लेता हूं और यह फिर उसके बाद और तो कुछ काम रहता नहीं करने का तो मैं ऐसी दिखाता हूं देखता हूं दिन बढ़ करूंगा क्या तो उससे आप लोगों वहर चीज शेयर कर दूंगा यार मैं बाल ना चलते हैं घर के तरफ और फिर जाकि वहां पर तुछ काम है मेरे को तो वह सब अभी करना पड़ेगा और हम कि मेरे को जब भी कोई स्मॉल रील वीडियो या फिर शॉट वीडियो बनाना होता है तो मैं एक जगा है जहां पर मैं अपना स्टैंड रखता हूं वहां से क्या उतर ना लाइट बहुत अच्छा आता है तो यह देखो यह रहा स्टैंड वो तूटके रख दिया गया है इसलिए क्योंकि हम लोग लास्ट लास्ट बाज हम लोग कॉलकता गहते तो यहां पर घर साफ हो रहा था तो उसी चक्कर में इस लगा कि सुख गया होगा तो ठीक है वह इसको लगाते हैं यार मेरे को बता है इस तब से दिमाग खराब होता इसमें बता है क्योंकि गलती से हाथ में अगा लग गया ना तो यार चमड़ा निकालके यह चुटता है वो तो यार कभी भी फैविकुल की कर यूश कर रहे हो तो ध्यान से यादी जगह में तो बैठ रहा रही है मैंने इसको यहाँ पर पहले ही लगा के रखा था कि मेरे को पता था यह जरुवत पड़ेगा मेरे को आगे चलके देखो मेरा क्या खुराफाती दिमाग देखो गाइस तो या मिल किया रसथी तो पहले से हट जिसका जुगाड करके रखता हूं मैं कि वो दो फिट हो चुका है आप मैं जा रहा हूं खाना खाने के रिए फिर आप लोगों को खाना खा के में मैं खा रहा हूं और यह देखे और साथी साथ मैं वीडियो देखता हूं मुंबै का निकल का मैं वीडियो खाते वेब देखता हूं एक बहुत ही इंपोर्टेंट चीज जो मैं आप लोग साथ शेयर करना चाहता हूं तो वो है यह मेरा गिटार जिसको मैंने 2016 में इसको मैंने खरीदा था यह माना यह हां यह सकेंड है यह पर्स्ट हैंड नहीं है और यह मेरा अब तक का सबसे फेबरेट चीज है जिसे मैंने खरीदा है और यह जब गिटार मैंने खरीदा था ना तो उस वक में एक social media का यूज़ करता था जो online live streaming app था तो उसके salary से मैंने ये गिटार खरीदा था तो ये मेरे ही पैसे का है तो मैं उस salary से जाके ये गिटार खरीदा था ये गिटार इससे खरीदा था वो भी बहुत अच्छा बंदा था तो उन्होंने मुझे बहुत अच्छे कम पैसे में ये गिटार दे दिया था तो वो मेरा passion देखे गिटार के लिए लेकिए वह बहुत इंप्रेस हुए थे तो जिसके वैसे उन्होंने में बहुती कम पैसे में मुझे ये गिटार दिया था उन्होंने और ये अब तक का सबसे मैं क्या बोलू ना कि मेरा सबसे बहुती जादा प्यारा बहुती जादा फेवरेट है एक्शली क्या ना कि क्या बोलू ना इसके लिए मेरा मुखबत ही कुछ अलग है क्या था ना कि जब मैं जब भी मैं बैंगलोर से कॉलकता जाता था तो इसको हमेशा साथ कह री किया है मैंने और घर वाले लोग यही बोलते थे और फिर उसको कि ट्रकारश करता था ना कि उसको हमें तश सात क्या इतर्ड तक किना मिरे को यहां पर समझ भी नहीं आता था कि अगर से खिच्फील के अपने साथ हमेशा के री किया है और फिर उसके बाद आघवरेख भी यह 2016 का बात है तो उसी दोरान मैंने तीन-चार मैना इसके लिए ट्विशन भी मतब किया था वह मैं जाता था केश्टोपूर जाता था पाक सरक्स से में केश्टोपूर जाता था गिटार सिखने के लिए यार बहुत ही मतब कि लंबा जर्नी वहां क्या था न कि वह जो थे भ गया था वह जैनवरी में मतब वहां से शिफ्ट हो के अपना मुंबै चले गए थे तो उसके बाद क्या हो गया मैं तो क्या है कि जैसे से पढ़ाई का लेवल जो इंक्रीज होते गया जब इंजिनेरिंग करते कि तो उसके बाद मैंने गिटार को बजाना थोड़ा मतब क्य और यह इंजॉय करें और वीडियो को लाइक जरूर करें अभी तो स्टार्टिंग है इंशाला जरूर इंशाला वो दिन भी आएगा जिस दिन मैं शायद प्रोग्रेस करूं या फिर मेरे मेरे बहुत अच्छे सब्सक्राइबर हो इंशाला जरूर अला पर भरोसा है वो द बहुत ही अच्छा जिससे मैंने रिया था उस नहीं लिखा है और बेंगॉली में तो बिंगॉली वाला में ममी से पड़ाए अपको सुनाहूंगा और यह देखिए अगर आप लोगो नजर आइसमें एधिए तो मैं आपको क्लोस से इसको करिपस दिखाऊंगा तो आप दे दिखेगा उड़ा दिखेगा और तो मैं आप कुछ में तिखाऊंगा किसमें लिखाऊंगा इसमें लिखाऊंगा इसमें लिखाऊंगा इसमें लिखाऊंगा है forget what hurt you but never forget what it taught you और यहां लिखाऊंगा है when you change your way of communications you will find all your relationship change यहां लिखाऊंगा है people are like music some people speak the truth and others are just noise वा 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 और कहांगा है यहां लिखाऊंगा है when words when words fail music speak and last one music say the word sorry music says the words which are a fair to speak out loud और यहां कुछ बिंगॉली में लिखाऊंगा है तो मेरे को नहीं आता है वो जिसको आता है वो please नीचे comment down में लिख दो कि क्या लिखाऊंगा है तो सामने वाले बिल्डिंग में इन लोगों को आज कुछ function है तो मैंने चाहता यार ऐसा कुछ weather यहां पर ऐसा हो जाए कि देख वेदर तो यार ऐसा लगी रहे कि बारिश होगा खैर ऐसा कुछ ना हो नहीं तो इन लोगों का function पूरा खराब हो जाएगा तो गईस देख लो वेदर जीरा ती चाह आगया मेरा तो मैं चाह पीता हूं यहर क्या नग मैं चाही जब मैं class 12 में था 11 12 में था ना तब से मैं चाही पी रहा हूं सुबह में उटके पढ़ने के लिए ना बहुत help करता था तो इसमक्त ममी तब से आदर दिला दी तब से चाई पीनेगा तो इसलिए मैं चाई लबरू तो आप लोग उसे बहुत जल्द में नए व्लोग के साथ मिलूंगा और तिल देन आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो वीडियो को लाइक करो दू कमेंड और प्लीज प्रेस दा बेल आइकन तो आपको मेरा नेक्स वीडियो अराम से इसलिए दिख जाए तो या आप लोग से बहुत जल्दी में नए व्लोग के साथ मिलूंगा आज में जादा शूट नहीं कर पाया क्योंकि पिछे इतना नॉइस हो रहा है ना तो चल्ड़ आप लोग को लांस्ट आम दिखा देता हूं कि देखा है कि यार गाइस बैंगलोर में मैं चार साल हो गया है लेकिन आज कि इतना कलरफूल मैंने कभी ने देखा अपने एरिया को तो गाइस ओके बाइड तो आम ड़न विदान भाइड गाइड